अगर आप mast app को अपडेट कर रहे हो और mast app update nahi ho Raha hai तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, आज की वीडियो में यही बताएंगे। Hey guys, welcome to my channel. अगर आप mast app को अपने फ़ोन में अपडेट कर रहे हो लेकिन आपको अपडेट करने में प्रॉब्लम आ रही है, पेंडिंग का प्रॉब्लम शो हो रहा है और आपका जो ऐप है वो अपडेट नहीं हो रहा है, तो इन प्रॉब्लम के Solution के लिए आपको सिंपल से कुछ स्टेप बताऊंगी। अगर आप उन स्टेप को फॉलो करते हो तो आपका mast app update हो जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे सबसे पहले आपको चलना है play store में। जैसे ही play store में चलते हो आपको यहाँ पे सर्च का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको टाइप करना है mast app और यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आपकी ऐप अपडेट है तो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आएगा और अगर आपकी ऐप अपडेट नहीं है तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन जैसे ही अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करते हो यहाँ पे इस तरह से ये पेंडिंग का प्रॉब्लम शो होता है और आपका जो mast app है वो अपडेट नहीं होता है। कैंसिल करके फिर से ऐसा करते हो, फिर से अपडेट करते हो, then भी सेम प्रॉब्लम आपको शो होती है और यहाँ पे पेंडिंग होता है, ऐप अपडेट होना स्टार्ट नहीं होती है। इस प्रॉब्लम के Solution के लिए आपको यहाँ पे कुछ स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे आके अगर ऐप को अपडेट करोगे then app update हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। आप जब फ़ोन की सेटिंग में आते हो इस तरह से फीचर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको ऐप या एप्लीकेशन करके एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से नया पेज शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखते हैं system setting, manage app, manage home screen, uninstall system apps, dual app permission, app lock. यहाँ पे आपको जो सेकंड नंबर पे ऑप्शन है मैनेज ऐप, यहाँ पे क्लिक करना है। हो सकता है आपके में ऐप मैनेजमेंट करके ऑप्शन हो, then आप वहाँ पे क्लिक करिएगा। उसके बाद यहाँ पे इस तरह से नया पेज आपके सामने ओपन होने लगता है और यहाँ ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई देता है, आपको यहाँ पे सर्च करना है। यहाँ पे हम सर्च करते हैं play store और ये play store इस तरह से ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से पेज आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको स्टोरेज पे आना है और उसके बाद क्लियर कैच पे क्लिक करना है, क्लियर डेटा पे क्लिक करना है, क्लियर ऑल डेटा क्लिक करना है एंड ओके करना है। जब आप ये कर लेते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो कैच और यूज़र डेटा है ये यहाँ पे ज़ीरो हो चुका है। इसके बाद आपको बैक आना है। फिर यहाँ पे आपको ऐप परमिशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख लो आपको ये परमिशन जो है वो आपके फ़ोन में अलाउ होनी चाहिए स्टोरेज एंड टेलीफोन की। इस अलाउ है then आप उससे अलाउ कर लीजिएगा।
इसके बाद यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस है, इस पर क्लिक करना है और आपके जो डेटा है वो ऑन होनी चाहिए। अगर आप एक से ज़्यादा सिम यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे दो सिम दिखाएगा, दोनों सिम का डेटा ऑन होना चाहिए। अगर वाईफाई है तो यहाँ पे वाईफाई का ऑप्शन भी दिखाई देगा। यहाँ भी ये सारी जो सेटिंग्स हैं इन पे टिक होना चाहिए। देन आपको ओके करना है। तो आप ये सेटिंग कर लेते हो, उसके बाद आपको बैक आना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लियर ऑल डेटा, यहाँ पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आपको ओके कर देना है और यहाँ पे जैसे ही ओके कर देते हो ये सेटिंग आपकी हो चुकी है। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। यहाँ पे आपके फ़ोन के होम पेज पे अगर कोई ऐप है देन आप उसे रिमूव कर दीजिएगा। यहाँ पे आप देख लीजिए फ़ोन के होम पेज पे ये ऐप है तो हम इसे रिमूव कर दे रहे हैं। जब आप फ़ोन के होम पेज से सारी ऐप रिमूव कर देते हो, इसके बाद यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। हम यहाँ पे अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर ले रहे हैं। जैसे ही आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेते हो, उसके बाद यहाँ पे आप देख लो हमारा जो फ़ोन था वो रीस्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको सिंपली play store में जाना है और यहाँ पे आपको इस तरह से पेज शो हो जाएगा। ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है mast app और यहाँ पे ऐप आपको सर्च कर लेनी है। ये ऐप आपके सामने आ जाएगी, अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, आपको अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप देख सकते हो आपका जो mast app है वो यहाँ पे अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख लो mast app जो है वो अपडेट होने लगा है। ऐप की जो अपडेटिंग है वो यहाँ पे चल रही है, आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे हमारा जो mast app है वो अपडेट होने ही वाला है और आप देख सकते हो mast app जो है वो अपडेट हो चुका है। यहाँ पे ओपन का ऑप्शन मिल रहा है, आप ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करके mast app को यूज़ कर सकते हो। इस तरह बहुत ही आसानी से mast app को अपडेट कर सकते हो और पेंडिंग वाली प्रॉब्लम को या mast app update ना होने वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए और पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। Thanks for watching.